आपके जीपेट के एक्जाम का डेट आ गया है, एट चून को पेपर होने वाला है, अब यहां पर दो केटेगरी के बच्चे हैं, जो प्रिप्रेटिशन करना शुरू करेंगे या कर रहे होंगे, एक वो बच्चे जो जीपेट सिर्फ क्वालिफाई करना चाहते हैं, जिनको अच्छी रेंकिंग लाते हैं, दोनों को ही बराबर स्टैपेंड मिलना होता है, इंफरम पोर्स में जोइन करने पे, तो वो बच्चे जिनको सिप किसी तरीके सी स्कॉलर्शिप मिल जाए, वो अपना इंफरम कंटीन्यो कर सके, दूसरी के बच्चे होते हैं, जिनको एक न या एक सो दोसों के पास आप रेंक लाना चाहते हैं, जिससे आपको बहुत अच्छा कॉलिद मिल जाए, एक और तरह के बच्चे होंगे, जो सम्हाँ क्वालिफाइ करेंगे, और उनको नाई पर भी अच्छी रेंक लानी है, तो ऐसे बच्चे अभी प्रिपेरिशन कर रह तो सभी के लिए अभी एक सूटेवल टाइम है क्योंकि हमीश सफिशिंट टाइम मिल रहा है प्रिपेरिशन करने के लिए, एट जून को अगर पेपर होगा तो आपके पास एक्जाक्ली दो महिने मिलते हैं, तो चाहे बच्चा शूरू से प्रिपेरिशन कर रहा हो या भी अभी प्रिपेरिशन कर रहा होगा, सबके पास एक अच्छा चांस है, किसी को के साथ अभी नुकसान नहीं है ना फायदा नहीं है, सबको बराबर ऑपरशुनेटी मिल रही है अपने हिसाब से मेनद करने के लिए, तो आपको एक अभी गाइडेंस की जुरत होगी कि लास् के लिए प्रिपेर करने के वो डिसाइट करेगा कि आपका सेलेक्शन होगा या नहीं, या आपकी एक अच्छी रैंकिंग आएगी या नहीं, एक बच्चा होता है जो साल बर दो साल से प्रिपेरिशन कर रहा होता है, लेकिन लास्ट मुमेंट पे प्रिपेरिशन नहीं करत जो बच्चे नहीं पढ़ते हैं उनका सेलेक्शन और यह बच्छा लगा देता है तो उसका सेलेक्शन पक्का है इसलिए अभी का जो दो महिने है वो आपको एकदम पर्फेक्टली यूटिलाइस करना है और कैसे करना है यही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हो आखर क्रिविटे के क्यों को कई बार सॉल करें सिर्फ जो सकते प्रीविश यूटितू प्रीविश वाली के मिसची ही जैनने यहां से चुरू करते Mozart कि क्यों का पाटन है और अनिलाइस करना है और वह सब हो सकता है प्रीविश तो यूटिल अगी तरीका होता है सबसे पहले आप जो recent year है, वहां से शुरू करिए, जैसे 2023 में last paper हुआ है जीपट का, shift to 1 और shift to 2, तो वहां से शुरू करिए, उसके बाद last तक जाए है, जीपट 2010 में शुरू हुआ था, तो वहां तक आप end करिए, इस तरीके से आपको लेके चलना है, 23, 22, 21, क्योंकि recent जो pattern है, वही आपको exactly, most probably आपको उसी pattern का भी question मिलने वाला है, तो इस तरीके से आपको analyze करना है, देखना है, और question paper को continuously solve करना है, एक दिन आप break किये बिना लगातार 10 दिन तक, कम से कम दिन में, 2 paper, 3 paper, जितनी भी आपकी strategy है, जितना आपकी capacity उसे साब से solve करिए, आप चाहें जाते हों, काम करने ज आपके पास इतना time तो मिलेगा ही, दिन में 24 गंटे में इतना time तो होगा ही, कि आप सम्हाओ previous questions को 10 दिन में कर ले, उसके बाद, उसके बाद आपको क्या करना है, थीवरी preparation पे ध्यान देना है, कुछ दिन आपको सिर्फ थीवरी preparation करना है, कि लास्ट का पंदरा दिन है, वो आप सिबसे पहले अपनी पसंदेदा subject को चुनिए, जो major subjects हम बताते हैं, pharmaceutical chemistry, pharmacology और pharmaceutics, इनके अंतर जो minor subjects उनको भी include करना है, उनके related subjects उनको भी लेना है, इन में से जो आपको पसंद है, उस subject को प्रिपेर करना शुरू करिए, 10 दिन, 15 दिन, जितना भी आपको सहीं लगता 10-10 दिन comfortable है, तो भी ठीक है, उसे साफ से आपके अभी 40 days वे, 20 days वे last बाकी है, उसमें आपको सिर्फ MCQ प्रिपेर करना है, तो last के जो 10 दिन, थेवरी के लिए आप अपना sufficient time लिजे, last के 10 दिन या 15 दिन आप सिर्फ MCQ प्रिपेरेशन के लिए छोड के रखे, अमने MCQ प्र बाकी का जो time है, उसमें आप कम से कम, 30-40 दिन तक लगातार आपको, 30-40 दिन तक, आपको लगातार क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ थेवरीज पढ़ने है, यूगि बहुत basic level के questions आते हैं, to the point questions आते हैं, कोई बहुत घुमाफिरा के questions या फिर बहुत reasoning type का question नहीं आता, जैस आप सही references चूज करें, reference के लिए मैंने पहले ही video बना दिया था, खौन से reference आप चूज कर सकते हैं, तो आप वहाँ चेक कर सकते हैं, उसके बाद last का 10-15 दिन अपने हिसाब से बचा के रखें, उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ MCQ करना है, तो ये आपकी strategy होने चाहिए, last two month क के लिए, अब कई लोग अभी यही सोचते हुए बैठे होंगे जो लोग कि last time आगया, कैसे हमारा selection होगा, उनके लिए, वतादू कुछ भी impossible नहीं होता, आप अपना पूरा dedication, अपना पूरा effort लगा दीजे, और वो भी single goal के लिए आप अपना effort लगाईए, continuous आप repetition करे, continuous अगर आपको एक बहुत अच्छी college चाहिए, जीपेट के तुरू ही चाहिए, तो कम से कम 200-200 के अंदर आप rank लाइए, टॉप colleges में आपको admission मिल जाएगा, और जिनको नाइपर चाहिए, उनको भी थोड़ा अच्छे से qualify करिए, ताकि आपको भी तरह की risk से बच बच जाए, उसके बाद नाइपर, नाइपर के लिए आपको इस पर जड़ा time नहीं मिलने वाला, इसलिए इसी के साथ साथ सब preparation करिए, नाइपर का paper को बहुत अलग नहीं होता, नाइपर का paper जैसा मेरा experience रहा है, बहुत easy होता है, जीपेट से भी तोड़ा easy होता है, क्योंकि इसमें अब नहीं मिलता, इस तरीके से इस बार pattern है, वैसे ही आपको preparation करनी है, अपना पूरा effort सिर्फ आप single goal के लिए लगाए, जीपेट में मुझे अच्छा रेंक लाना है, जीपेट में मुझे अच्छा score करना है, ताकि मैं एक best college में admission ले सकूँ, बाकी की चीजे college, fees, ये सब ब जो आपका choice, आपके पसंद का area है, वहाँ पर देख लिजी कि कौन से college का application शुरू हो गया है, वो पहले से भर के रखे अगर उनका dates आ गया है, वैसे तो जून में शुरू होनी चाहिए, जो colleges जीपेट के हिसाब से लेंगे, वो लोग अपना application जून में शुरू करेंगे, म तो अपने city के हिसाब से college भी पर देख के रखें, लेकिन एकदम से आप वही दिन भर ढूंते मत रहें कि आपका जीपेट का paper ही छूट जाए, आप उसी का preparation ने कर पाएं, तो फिर उस college में आप जिसमें लेना चाहते है, उसमें admission भी ने ले पाएंगे, इसलिए थोड़ा स मैं कुछ नहीं करने वाली, जो बड़ी-बड़ी coachings ने आपको जूटे दिला से देते हैं, वैसे नहीं देने वाली, मैं आपको एक real point of view बता रही हूँ, आपको self-control चाहिए, self-control is very important for success, जो इंसान self-control कर सकता है, अपने time को अपने time को अपने हिसाब से manage कर सकता है, और सही तरीके से utilize कर सकता है, डिजाइन कर सकता है अपना time, वो इनसान जरूर किसी भी exam में क्या हर जगा successful होता है, तो यह सब बाते आपको ध्यान में रखनी है, जिस तरीके से आपका level है, आप post-graduate exam के लिए preparation कर रहे हैं, तो उस तरीके से आपको खुदी सारी समझदारी दिखान याद रखिएगा कि time बदलने में देर नहीं होती है, बशरते आप मेहनत करने के लिए तयार है, अब मुझे कई लोग बोलते हैं, कई वीडियो में मुझे कमेंट आता है कि मैं अभी भी रीजन मुझे कई कमेंट साते हैं, ऐसे positive negative वाला, कई लोग बोलते हैं कि मैं आप negative सबके अपने अपने point of view हैं, मैं उस पर उतना ध्यार नहीं देती, क्योंकि मुझे सच बोलना पसंद है, मुझे रियालिटी से आपको रुबरु परु कराना है, मैं आपको धोके भी तहीं रखना चाहती है, जो coaching institute है, जो आपको YouTube पी रिखना है, मुसली आपको ऐसी वीड से इंपरु करता है, motivation, demotivation जैसे चीज़े अब नहीं होनी चाहिए, तक करते रहे है, motivational video for need for that, अब यह नहीं चलेगा, अब आप रियालिटी में अंटर कर चुके हैं, अपना सोचने का तरीका बदलिए, अब आपको लाइफ के हार situation का सामना करना है, उस तरीके से आपको त्यार रहना है, तो मैं तो आपको रियालिटी ही बताऊंगी, कि what is happening and what is going to happen, अब आप दोके में रहना पसंद करते हैं, तो you can choose that, आप लोगों के लिए मैं एक बहुत अच्छी पोईट्री रखी है, जो मैं सुनाना चाहूं कि, क्योंकि I love to read, I love to write, और मैंने ही लिखी थ लिखा है, तो you can also maybe correlate, एक नई उडान इसका सिर्शक है, इंतिजार का साथ छोड़कर समय के संग भागो तूं, मुहमाया का जाल छोड़कर उड़कर अब दिखला दो तूं, मिला है उसर नए मोड पर मंजिल की ओर भागो तूं, भीड से थोड़ा अलग निकल कर खुद को नई राह दिखला दो तूं, अंधकार का जाल तोड़कर रोशनी के संग भागो तूं, जब नहीं मिलेगा कहीं उजाला, जुगनुवन दिखला दो तूं, खुद हे खुद का साथ निभाग कर जिन्दगी के संग भागो तूं, मुहमाया का जाल तोड़कर उड़कर अब अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप कमिन बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे लिंकीन, इंस्ट्रग्राम, कई सारे वेज हैं उसके तुरू कॉंटेक कर सकते हैं आपको दिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वीडियो की दिस्क्रिप्शन में नहीं आपको चैनल दिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सो स्टे हल्दी, स्टे सेफ, वाव गुड़ देग